राम के नारे इस वक्त अयोध्या में और पूरी अयोध्या मंत्रोच्चारण से गूंज रही है। ठंड बहुत ज्यादा है, चाय की प्याली हमारे हाथ में है, यतेंद्र मेरे साथ हैं और पीछे इस वक्त आप जो तस्वीरें देख रहे हैं हनुमानगढ़ी की ये तस्वीरें। आज मंगलवार का दिन, हनुमानगढ़ी में हमारी मौजूदगी और बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर हैं। अच्छा, एक मिनट, एक तस्वीरें हमारे पास, एक बड़ी खबर आपको बता दें, राम मंदिर की एक्सक्लूसिव तस्वीरें हमारे पास आई हैं। जो अंदर का वीडियो है, जो अंदर की तस्वीरें हैं, नक्काशी जिस तरह से की गई है, ये वो तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर, ये संभवतः पहली बार आप देख रहे होंगे। अंदर की तस्वीरें, राम मंदिर के अंदर की तस्वीरें, नक्काशी आप देख सकते हैं किस खूबसूरत तरीके से, क्योंकि इन्हीं तस्वीरों का इंतजार पूरा देश कर रहा है। वो तस्वीरें जो संभवतः 22 जनवरी को सामने आएंगी, लेकिन उससे पहले ही एक्सक्लूसिव तस्वीरें news18 India पर, जिसको बनाने में जो है आप जानते हैं कितना संघर्ष, कितना बलिदान, सब कुछ हुआ और आखिरकार ये तस्वीरें अब एक एक करके इसी तरह की लगातार हम तस्वीरें आप तक पहुंचाएंगे। ये तस्वीरें यतेंद्र, ये तस्वीरें जो अभी news18 India पर चल रही है, ये अंदर सारी नक्काशी और ये एक्सक्लूसिव वीडियो।
देखिए, बिल्कुल एक्सक्लूसिव वीडियो है, ये किसी के पास नहीं है। News18 India आपको वो एक्सक्लूसिव वीडियो दिखा रहा है कि अंदर से जो भव्य राम मंदिर बन रहा है वो किस तरह से दिखाई देगा, किस तरह से उसको जो नक्काशियां की गई हैं दीवारों पर, जो उस पर आकृतियां उकेरी गई हैं, वो बिल्कुल एक तरह से अचंभित कर देने वाली हैं कि कितना कड़ा काम, कितना अच्छा काम बिल्कुल बहुत सफाई के साथ वहाँ कारीगरों ने किया है, क्योंकि रात दिन एक करके कारीगर वहाँ लगे रहे हैं। वो बिल्कुल पूरी तरह से बनकर तैयार है। 22 जनवरी को जब प्राण प्रतिष्ठा समारोह होगी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आएंगे और वो खुद ऐसे मजदूरों से और खासकर शिल्पकारों से वो मिलेंगे, उन्हें सम्मानित करेंगे कि उन्होंने एक ऐसा भव्य राम मंदिर, रामलला का देश को समर्पित किया है जो आने वाले भविष्य में भी शायद इस तरह का मंदिर ना बन पाए। इस तरह की जो नक्काशियां की गई हैं, एक एक छोटी छोटी नक्काशी पर उन्होंने मेहनत की है, वो देखने लायक।
जी। अच्छा, एक और चीज जो हम आपको लगातार बता रहे हैं, आज से विशेष पूजन जो है वो शुरू हो चुका है। आज से विशेष पूजन हवन शुरू हो चुका है। वो 1 बजे शुरू होना था यतेंद्र, वो अब शुरू हो चुका होगा।
देखिए, वो जो 1:15 बजे का टाइम है और जो 16 जनवरी से 21 जनवरी तक जो अनुष्ठान चलेंगे, कई तरह के अनुष्ठान हैं। आज जो खास है वो आज पूजन ना होकर जो यजमान है उनकी शुद्धि होगी। वो उनको पहले सरयू में स्नान कराया जाएगा और स्नान भी वो दशाविधि द्वारा होता है कि कई तरह के दोष होते हैं तो वो यजमान उस लायक बने, पवित्र बने कि वो यज्ञ करने के लायक हैं।
अच्छा, एक खबर आ रही है यतेंद्र, ये जानकारी मिल रही है कि निर्मोही अखाड़े का बयान सामने आया है, क्योंकि अब तक कई तरह की खबरें चलाई जा रही थी, लेकिन अब निर्मोही अखाड़े ने कार्यक्रम में ना जाने की खबरों को सिरे से खारिज कर दिया है। निर्मोही अखाड़े ने प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में ना जाने की खबरों को सिरे से खारिज किया है। निर्मोही अखाड़े की तरफ से बयान में कहा गया कि हमारे अखाड़े को निमंत्रण मिला है, हर कोई संतुष्ट है, हर कोई प्राण प्रतिष्ठा में हिस्सा लेने जा रहा है।
इस मंदिर में पहुंच चुके हैं, जहां वे पारंपरिक।
कार्यक्रम में ना जाने की जो खबरें फैलाई जा रही हैं वो झूठी हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सीधी तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर। आंध्र प्रदेश प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच चुके हैं। प्रधान